Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम डिफरेंस सीखेंगे किस चीज़ में, एक बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है जो कि है इन ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। कि डेवलपमेंट में और ट्रेनिंग में डिफरेंशिएट क्या होता है, क्या डिफरेंस होता है ट्रेनिंग करने में और डेवलपमेंट करने में, ठीक है। तो आज हम इसको समझते हैं। ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है, पहले मीनिंग समझते हैं। It is the process of increasing. Training क्या होती है, एक प्रोसेस होती है जिसमें हमारे इंक्रीज किया जाता है क्या चीज़, स्किल और हमारी नॉलेज। क्या हमारी स्किल मतलब हमें टैलेंट क्या है वो स्किल पहचानी जाएगी, इंक्रीज करी जाएगी, और नॉलेज हमारी क्या करी जाएगी, इंक्रीज करी जाएगी, नॉलेज को गेन कराया जाएगा, ठीक है। ये होता है हमारी ट्रेनिंग। अब हम समझते हैं development. It is the process, ये भी एक प्रोसेस होती है, लेकिन इसमें हमारी लर्निंग पर और ग्रोथ पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। हमारी लर्निंग पर और ग्रोथ पर क्या किया जाता है, ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, ठीक है। इसमें वो कहते हैं आप सीखो और ग्रोथ करो अपने आप को, ठीक। पर्पस, अब दोनों का पर्पस क्या होता है, it is it is enables the employees to do the better job. अगर हम ट्रेनिंग करते हैं तो ट्रेनिंग से हमें क्या मिलती है, हेल्प मिलती है कि हम क्या कर सकते हैं, अपनी जो भी काम कर रहे हैं, जो भी जॉब कर रहे हैं, उसको क्या करेंगे, बेटर तरीके से करेंगे, हमें इम्प्रूवमेंट आ जाएगा, ठीक है। उसे करने के तरीके बदल जाएंगे, न्यू न्यू टेक्निक सीख जाएंगे हम। तो ये कराता है हमारा ट्रेनिंग। डेवलपमेंट क्या होता है, it is it is enables the overall growth of the employee. अगर हम डेवलपमेंट कर रहे हैं या फिर हमारे अंदर कोई डेवलपमेंट ला रहा है तो इसमें क्या होता है, एक एम्प्लॉय का ओवरऑल ग्रोथ होता है, बजाय उसके कि स्किल और इंक्रीज, नॉलेज इंक्रीज हो, इसके बजाय उसमें हर चीज़ में इंक्रीजमेंट होता है, उसकी हर चीज़ बढ़ती है, ठीक है। डेवलपमेंट होता है उसमें, एम्प्लॉय में ओवरऑल डेवलपमेंट होता है। इमोशनली हो जाता है वो, वो क्या हो जाता है, आपकी कंपनी से रिलेटेड हर एक चीज़ को बड़ी ही पर्सनली लेने लगता है, तो उसका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है, ठीक। अब पर्पज़ क्या होता है, it is a job oriented process. Training क्या है, एक जॉब ओरिएंटेड प्रोसेस है, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको क्या दी जाएगी, जॉब दी जाएगी। अब डेवलपमेंट क्या होता है, डेवलपमेंट एक करियर ओरिएंटेड प्रोसेस होती है। इसमें मतलब आपको यहाँ से निकाल दिया जाए, कहीं से भी निकाल दिया जाए, आपके अपने पास भी एक करियर होगा, आप कहीं भी आपके अंदर टैलेंट आ जाता है, आप क्या करते हो, आपका ओवरऑल ग्रोथ हो चुका है तो आप कहीं भी जॉब ले लेते हो, तो ये क्या हो जाता है, करियर ओरिएंटेड प्रोसेस हो जाती है। I hope आपको ये डिफरेंस समझ में आया होगा। अगर सी बी एस ई और 2023 में पूछा जाता है what is the difference between development and training, तो आप इस तरीके से लिख करके आओगे। तो इसी तरीके से सीखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।